हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं doctor Manish Kak, consultant gastroenterologist, liver specialist, Manipal hospital Ghaziabad. आजकल मानसून चल रहा है, फ्लड्स आए हुए हैं, जगह जगह पानी भरा हुआ है, चलना मुश्किल हो गया, गाड़ी चलाना मुश्किल हो गया है। इसके साथ साथ पेट और लिवर की प्रॉब्लम्स भी बढ़ गई हैं। तो जैसे हम देख रहे हैं डे टू डे हमारे क्लिनिक में ऐसे मरीज़ ज़्यादा आना शुरू हो गए हैं जिनको इन्फेक्शन हो रहा है, जिनको गैस्ट्रोएंटराइटिस या लूज मोशन है, वोमिटिंग हो रही है और हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस ई करके कुछ बीमारियां लिवर की होती है, मतलब जॉन्डिस, वो बढ़ रहा है। तो अक्सर मानसून में ये पाया जाता है, जब भी बारिशें होती है ये दिक्कतें बढ़ती हैं। और इस साल मानसून कुछ ज़्यादा हैवी हो गया, इस साल फ्लडिंग हो गई, यमुना में पानी भर गया, काफ़ी चीज़ें हो गई। तो ये पानी सब घरों में और बगीचों में सब जगह घुस गया। तो कई बार ये पानी हमारे जो ये Contaminated वाटर होता है हमारे खाने पीने की चीज़ों में भी कंटेमिनेट करता है, ख़राब करता है। उसके कारण हमारे अंदर ये bacteria viruses चले जाते हैं खाने के रूट से, मुंह के खाने, मुँह से जब हम खाते हैं हाथ के द्वारा, तो इससे ये अंदर जाके इंटेस्टाइन्स में bacteria मल्टीप्लाई करते हैं, लिवर मल्टीप्लाई, लिवर में मल्टीप्लिकेशन होता है इन viruses का, और इन्फेक्शन होता है। इन्फेक्शन मतलब उल्टी, दस्त, पेट दर्द और कभी-कभी ब्लीडिंग भी आती है और जॉन्डिस होता है। तो फ्रेंड्स, इससे हमें कैसे बचना चाहिए? तो बेस्ट तरीका है मानसून के टाइम पे हमें बाहर का जो भी जंक फूड है और जो स्ट्रीट फूड है उसको कंज्यूम ना करें। और यदि हमें कुछ बाहर का खाना है वो प्रॉपर तरीके से, हाइजीनिक तरीका खाना होना चाहिए, जो एटलीस्ट बॉइल्ड हो या कुक्ड फूड हो। और जो कंटेनर है, जैसे जो बर्तन या तो बाहर से जिसमें वो आ रहा है, जो आपके घर में है, वो साफ़ हो। कई बार हमारा साफ हैंड जो साफ़ नहीं रहता है, हम किसी से हैंड शेक करते हैं, हाथ मिलाते हैं, तो कई बार उससे भी कुछ viruses, bacteria हमारे अंदर चले जाते हैं। या फ्रूट्स मार्केट से जो आते हैं उसमें कभी वॉश नहीं करते हैं या उनको साफ़ नहीं करते हैं, तो उसके ऊपर भी ये viruses, bacteria होते हैं। तो मानसून के टाइम में फ्रेंड्स ये बहुत ज़रूरी है, हाइजीनिक खाना खाइए। जो भी बाहर से खाना आ रहा है, जो भी वेजिटेबल आ रहा है या जो भी फ्रूट आ रहा है, उसको बिल्कुल साफ़ करना है। कोशिश करना है कि आरओ का पानी हो या एटलीस्ट बॉइल्ड वाटर हो, ताकि Contaminated पानी ना जाए। Hand hygiene बहुत ज़रूरी है, आपका हाथ जो है वो साफ़ होना चाहिए। जब भी शौच के लिए जाएं, वॉशरूम के लिए जाएं, तो ज़रूरी है आपका हाथ हैंड वॉश होना चाहिए, क्योंकि ये ओरोफिकल रूट होता है। ओरोफिकल मतलब जो हमारे bacteria viruses जो हमारे पेट में हैं वो फिर लैट्रिन के द्वारा बाहर जाते हैं और वही फिर मिक्स होके किसी तरीके से हमारे खाने पीने में मिक्स होके फिर वापस हमारे अंदर आता है। तो हमें hand hygiene बहुत ज़रूरी है, शौच का टॉयलेट हाइजीन बहुत ज़रूरी है, और स्ट्रीट फूड जो भी रहता है, जो जिसमें ढक्कन ना हो, अनकवर्ड हो, पुअरली मेंटेन्ड हो, गलत गंदे जगह पे बना, उसको अवॉइड करना चाहिए।
So my friends to conclude monsoon जो है हमारे पेट और लीवर के लिए बहुत हानिकारक कई बार पाया जाता है, क्योंकि ये वायरसेस bacteria हमारे अंदर चले जाते हैं। और कई बार मरीज़ को Hospital भागना पड़ता है कभी कभी डिहाइड्रेशन के कारण एडमिट भी होना पड़ता है और कई बार जॉन्डिस के कारण एक से डेढ़ महीना रिकवरी में भी लग जाता है। तो इससे हम बच सकते हैं अगर हम इन सब चीज़ों का ख्याल रखें। Thank you very much. नमस्कार।